mobile per satsang करते हैं, करो, कोई बात नहीं। मोबाइल पर सत्संग करना कोई गलत बात तो है नहीं। मोबाइल पर भी जब आप सत्संग सुनते हैं, प्रवचन सुनते हैं, महात्माओं के विचार सुनते हैं, तो उसको सुनने से भी हमारे जीवन में परिवर्तन तो आता है, निरंकार का संग तो बना रहता है। लेकिन यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि मोबाइल पर सत्संग सुनते समय आपको एक एक बात को ठीक उसी तरह से ध्यान देकर आत्मसात करना चाहिए, सुनना चाहिए, जैसे आप फिजिकली किसी सत्संग स्थल पर जाकर के वहां होने वाले प्रवचनों को या अन्य विचारों को आप ध्यान से सुनते हैं। एक भाई साहब लिखते हैं कि सत्संग जाने का समय नहीं मिल पाता, मोबाइल पर ही सत्संग कर लेता हूं, तो क्या इसे संगत कहा जा सकता है? ना, इसे संगत नहीं कहा जा सकता। मोबाइल पर आप सत्संग कर सकते हैं, संगत नहीं। संगत का अर्थ होता है संग में बैठना तमाम महात्माओं के। परंतु जब आप मोबाइल पर सत्संग करते हैं तो सत्संग का अर्थ है सत्य का संग। वो तो आप अकेले भी कर सकते हैं, कहीं भी कर सकते हैं, आते हुए भी कर सकते हैं, जाते हुए भी कर सकते हैं, बैठे रहकर भी कर सकते हैं, क्योंकि सत्य अर्थात निरंकार तो आपके अंग संग है, इसका तो आप हर समय संग कर सकते हैं। दरअसल निरंकार के संग को करना ही सत्य का संग अर्थात सत्संग कहा जाता है। परंतु संगत, संगत कई व्यक्तियों के मिल बैठ करके किसी विषय पर चर्चा करने का नाम होता है, चाहे वो विषय धर्म का हो, चाहे वो विषय सत्य का हो, या फिर आम सांसारिक विषय हो, उसे भी संगत कहा जाता है। तो सत्य की संगत तो वही होती है जहां कई सत्य को जानने वाले महात्मा मिल बैठ करके इस रमे राम की चर्चा करते हैं, इसके बारे में बात करते हैं, इसका जिक्र करते हैं, इसका गुणगान करते हैं। परंतु यहां मेरे कहने का तात्पर्य ये बिल्कुल भी नहीं है कि मोबाइल पर सत्संग करना उचित नहीं है। बिल्कुल करिए, करना ही चाहिए। मैं तो यह कहूंगा कि मोबाइल पर आपके सत्संग मिलता है आपको तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन जहां सत्संग लगता है जिस स्थान पर, वहां पर जाकर के सत्संग करने का लाभ जो प्राप्त होता है वो मोबाइल पर सत्संग करने की अपेक्षा कहीं अधिक प्राप्त होता है। और इसके पीछे कारण क्या है उसे समझना बहुत जरूरी है। जब आप किसी सत्संग स्थल पर सत्संग करने के लिए जाते हैं तो वहां पहुंचने वाले अनेक महात्माओं से आपको सीधे ही वार्तालाप करने का सुअवसर प्राप्त होता है। मोबाइल पर ऐसा कुछ भी नहीं प्राप्त होता आपको, और उनसे आपको बात करने का अवसर भी मिलता है। मोबाइल पर आपको उन महात्माओं से सीधे बात करने का अवसर मिलता भी नहीं है। एक दो से आप कर सकते हैं मोबाइल पे कॉल करके, लेकिन सत्संग स्थल पर तो बहुत सारे महात्मा होते हैं और आप वहां जिनसे चाहे अपने मन की जिज्ञासा रख सकते हैं, अपनी शंकाओं का समाधान कर सकते हैं। और वहां उस सत्संग स्थल पर महात्माओं के शरीरों से निकलने वाली सकारात्मक ऊर्जा का लाभ आपको प्रत्यक्ष ही मिलता है, अप्रत्यक्ष नहीं, सीधे मोबाइल पर यह लाभ आपको नहीं मिल पाता है। और अगली बात, आप जब महात्माओं के सामने पहुंचते हैं सत्संग स्थल पर और आपकी श्रद्धा कहती है कि आप उनके चरण छुएं, तो वो अवसर भी आपको प्राप्त होता है और वे महात्मा भी आपके चरण छूने का लाभ उठा पाते हैं। क्या मोबाइल पर ऐसा हो पाता है? नहीं। मोबाइल पर सत्संग सुनना बहुत अच्छी बात है, मैं तो ये कहूंगा, परंतु अगर समय मिलता है, वैसे समय सत्संग के लिए निकालने की आवश्यकता नहीं होती, अगर मन के अंदर भावना है कि मुझे सत्संग जाना है तो फिर समय अपने आप ही निकल जाता है। बस आपको कोशिश करनी है, अपने काम को थोड़ा आगे पीछे करना है। और सतगुरु की कृपा से कोई ऐसा तो है नहीं कि हर स्थान पर सत्संग का समय एक सुनिश्चित कर दिया गया है। प्रातः कालीन सत्संग भी होती हैं, दोपहर की सत्संग भी होती हैं, शाम की सत्संग भी होती हैं, रात की सत्संग भी होती हैं। तो कोई ना कोई समय तो ऐसा निकल आता होगा जो आपके टाइम के हिसाब से सत्संग स्थल पर पहुंचना आपके लिए सुटेबल हो जाता होगा। वैसे तो आप अच्छी तरह से जानते हैं कि निरंकार रूप से ये सतगुरु कण कण में मौजूद है, आपके अंदर भी है, आपके बाहर भी है, आपके आगे भी है, आपके पीछे भी है। कोई जर्रा ऐसा नहीं है जो ये निरंकार रूप में आपके अंग संग नहीं है। परंतु जब सत्संग स्थल पर हम जाते हैं और वहां गद्दी पर विराजमान जिन्हें हम सतगुरु स्वरूप महात्मा कहते हैं, या फिर कई ऐसी जगह जहां सीधे ही सतगुरु बैठे हुए होते हैं, वहां से सतगुरु अपनी दृष्टि आप पर डालते हैं। तो ये लाभ मोबाइल से तो मिल नहीं सकता। इस लाभ को प्राप्त करने के लिए ही तो स्थान स्थान से महात्मा ऐसे स्थानों पर पहुंचते हैं जहां सतगुरु प्रत्यक्ष रूप से, शारीरिक रूप से दर्शन देते हैं। जैसे अभी समागम होने के लिए जा रहा है तो वहां विश्व के कोने कोने से महात्मा चल करके इसीलिए तो आएंगे कि असंख्य महात्माओं के दर्शन करने का अवसर मिलेगा, उनकी चरण धूल ग्रहण करने का मौका मिलेगा, सतगुरु के दर्शन करने का मौका मिलेगा और सीधे सतगुरु से आशीर्वाद उनके वचनों के रूप में प्राप्त करने का मौका मिलेगा। और सतगुरु रैलियां निकाल करके या शोभा यात्रा निकाल करके सीधे समस्त महात्माओं तक पहुंचने की कोशिश भी करते हैं और पहुंचते भी हैं। ऐसे अनेक सौगातें हैं जो मोबाइल पर सत्संग करने से आपको प्राप्त नहीं हो सकती। इसके लिए चल करके जाना चाहिए। और जब चल करके सत्संग स्थल की तरफ सतगुरु के दर्शन करने के लिए, संत मिलन के लिए जाया जाता है, तो उसके लिए तो बहुत बड़ी बात शास्त्रों में कही गई है कि संत मिलन को चालिए तज माया अभिमान। अपनी माया का अभिमान तज करके, अपने अभिमान को तज करके आप संतों से मिलने के लिए जाइए समागम में या सत्संग स्थल पर, तो जो जो कदम बढ़ाइए कोटि यज्ञ समान, तो जो जो एक एक कदम आपका आगे बढ़ता है वो इतना फल देता है कि जैसा फल जितना फल कोटि यानी करोड़ों यज्ञ देते हैं एक एक कदम। अब आप जब कई कदम चल करके जाते हैं, सैकड़ों हजारों कदम चल करके जाते हैं सत्संग स्थल की तरफ संत दर्शन करने के लिए, सतगुरु दर्शन करने के लिए, तो आप विचार कीजिए कि आपके मन में कितनी कलुषित भावनाएं दम तोड़ देती हैं आने वाली, और आपको तमाम सुख मिलने आरंभ होते हैं। सतगुरु के प्रत्यक्ष दर्शन भी करने का फल आपको प्राप्त होता है। एक और बात मैं आपके चरणों में रखना चाहूं कि मोबाइल पर पूरा सत्संग तो मिलता नहीं, शॉर्ट में मिलता है, या फिर सदगुरु के प्रवचन सुनने के लिए मिलते हैं, और वो भी कभी-कभी पूरे तो मिलते नहीं, टुकड़ों में डाला जाता है मोबाइल पर। तो ये सब लाभ अगर सत्संग का पूरा प्राप्त करना है तो फिर उसके लिए सत्संग स्थल पर जाना परम आवश्यक होता है, क्योंकि सत्संग स्थल पर जाकर और भी बहुत सारी चीजें, जैसे आपको सीधे ही महात्माओं से आशीर्वाद लेने का अवसर मिलता है। और यदि कहीं आपके अंदर भी कोई विचार चल रहा है, आप कविता कहना जानते हैं, आप गीत सुनाना जानते हैं, आपकी आवाज अच्छी है, आप अच्छे वक्ता हैं, तो पर फिर वहां पर जाकर आप अपनी भावनाओं को भी रख सकते हैं। अभी आप सत्संग में पहुंच गए हैं, सत्संग स्थल पर पहुंच गए हैं और सत्संग आरंभ नहीं हुआ है, क्योंकि कई बार हम सत्संग से पहले भी पहुंच जाते हैं वहां पे, तो ऐसी अवस्था में या फिर सत्संग के बाद जब सत्संग समाप्त हो जाता है, तो इन दोनों समय पर आपको बहुत सारे महात्माओं से बात करने का सीधे अवसर मिलता है। उनके जीवन की बातें, उन महात्माओं के जीवन की बातें जिन्होंने अभी माइक पर खड़े होकर के कुछ नहीं कहा है या उन्हें कहने का अवसर में नहीं मिला है समय अभाव होने के कारण, तो आपको उनसे भी सीधे बात करने का अवसर मिलता है। और उनमें आपको ऐसे ऐसे महात्मा मिल जाते हैं जिनके जीवन में सत्संग में पहुंचने पर कितना बड़ा बदलाव आया है, उनके कष्ट दूर हुए हैं, उनके जीवन में सुख आया है, शांति आई है, सतगुरु की कृपा उन पर बरसी है। ये सारी की सारी चीजें आपको मोबाइल पर सत्संग सुनने पर प्राप्त नहीं होंगी। इसका लाभ तो आपको तभी प्राप्त होगा जब आप सत्संग स्थल पर पहुंच करके उन महात्माओं के दर्शन करेंगे, उनकी वाणियों को सुनेंगे, सीधे वार्तालाप करने का अवसर आपको प्राप्त होगा। और जब आप पहुंचते हैं ना वहां पर, तो जब सामने कोई जान पहचान वाले महात्मा या दूसरे महात्मा भी मिलते हैं तो दोनों के चेहरे पर खुशियां आती हैं, मुस्कुराहट आती हैं। इसीलिए तो कहा है, गुरसिख से जब गुरसिख मिलता मंद मंद मुस्काते हैं। एक गुरसिख जब दूसरे गुरसिख से मिलता है सत्संग स्थल पर या कहीं मार्केट में भी, तो फिर दोनों मंद मंद मुस्काते हैं। यूं तो अभाव तमाम के जीवन में होता है, दुख भी गुरसिख हो या गुरसिख ना हो, सबके जीवन में रहते ही हैं, परंतु जब आमने सामने मिलते हैं संसारी व्यक्ति तो दुख बांटते हैं, लेकिन जब गुरसिख मिलते हैं तो खुशियां आती हैं, मंद मंद मुस्कान आती है और अपने जीवन के सुखों के क्षणों को वो एक दूसरे से साझा करते हैं। यदि वो अपने जीवन के दुख भी रखते हैं महात्माओं के सामने से, तो फिर सामने से मिलता है बिल्कुल अच्छा समाधान, ऐसा समाधान जिसे अपनाकर दुखी गुरसिख भी अपने जीवन में सुख ला सकता है। तो यहाँ अंत में मैं ये कहना चाहूंगा कि मोबाइल पर सत्संग करना कोई गलत बात नहीं है। आप मोबाइल पर सत्संग करिए और अधिक से अधिक करिए, परंतु शारीरिक रूप से जाकर भी किसी सत्संग स्थल पर आपको सत्संग जरूर करना चाहिए यदि सत्संग का पूर्ण लाभ उठाना है। और रही समय ना होने की बात, तो समय उनके पास नहीं होता जिनके पास समय होता है, और जिनके पास समय होता है उनके पास समय नहीं होता। बात समझ में आ गई होगी या नहीं आई तो बिल्कुल ऐसे समझिए कि समय ना होने का बहाना केवल वो करते हैं जिनके पास कहने के लिए समय नहीं होता। वास्तव में सत्संग के लिए समय निकालने की आवश्यकता नहीं होती, वो तो अपने आप ही निकल आता है।